पांच जो विधान सभा पे चुनाव हो रहे हैं और एक जो लोगसभा की सीट पे चुनाव हो रहे हैं रामचंद्र पासवान के बेटे प्रिंस राज चुनाव लड़ने वाले हैं चिराग पासवान और रामविलास पासवान समस्तिपूर से जब प्रचार कर लोट रहे थे तो चिराग पासवान ने कहा कि पांचो सीटों पर बलकि पांच नहीं छेओ सीटों पर NDA गठ बंधन बेहद ही बढ़ियां प्रदर्शन करेगा और यहां भी कहा कि 2020 में होने वाले विधान सवा चुनावों में भी दो तिहाई बहुमत से चुनाव NDA जीतने जा रहा है उप्चुनाव बलकि 2020 के जो बिहार के जो विधान सवा के चुनावों है उसमें भी इस बार इंडिये को एक इतियासे जीत हासिल होगी दो तिहाई सीटों से अधिक से हम लोग इस बार प्यार के विधान सवा चुनाव चुनाव तो चिराग पासवान NDA के काम को लेकर NDA क के तैयारियों को लेकर के बहुत कॉन्फिडेंट हैं उनके बयान से यह साफ हो रहा है समस्तिपूर में उप्चुनाव होने हैं लोग सवा के उप्चुनाव रामचादर प्रासवान के निधन के बाद जो सीट खाली हुई अब उस पर उनके बेटे चुनाव लड़ने जा कि कॉन्फिडेंस में कोई कमी नहीं है आगे विधान सवा चुनाव के लिए टार्गेट दे दिया है बेरहाल लोग सवा और विधान सवा के उप्चुनावों के साथ साथ विहार में बार के जो हालात बने हुए हैं उसके सबसे दाज़ा अपडेट लाइश आप तक पहु विधान सवा पर चुनाव बार चुनावा और विधान सवा चुनाव में फंडिया बट बंन जीतेगा अड़ टीहाई सीटों से अधेख से हम लोग तेयार के बदान सवा चुना चुनाव चहलाएं झाल झाल